मेरे सहयोगी भास्कर मिश्रा आम आदमी पार्टी के दफ्तर के बाहर से इस वक्त जुड़े हुए हैं। भास्कर, हर साल पानी को लेकर इसी तरह की किल्लत होती है, लेकिन सवाल ये कि वाटर क्राइसिस मैनेजमेंट क्यों नहीं होता, क्यों कोई जल बोर्ड की मीटिंग नहीं बुलाई जाती, और जब इस तरह की स्थिति बन जाती है, आउट ऑफ कंट्रोल सिचुएशन चली जाती है, तो सिर्फ आरोप प्रत्यारोप शुरू होता है।
देखिए, दिल्ली में दो ऐसी समस्या है, एक तो प्रदूषण और दूसरा पानी की समस्या। ये सीजनल प्रॉब्लम है और समाधान समय के साथ हो जाता है, ये लोगों ने मान लिया है, सरकारों ने मान लिया है। जहां तक समस्या की बात है, समाधान की बात है, तो ये कहा जाता है दिल्ली सरकार के द्वारा कि हरियाणा की तरफ से पानी नहीं आया, इसीलिए हम दिल्ली की जनता को नहीं दे पाते हैं। जवाब में हरियाणा सरकार ये कह रही है कि जो समझौते के तहत एक सौ पचास क्यूसेक पानी देना चाहिए, एक हज़ार पचास क्यूसेक पानी देना चाहिए, उससे कहीं अतिरिक्त हम ग्यारह सौ क्यूसेक पानी हर दिन दे रहे हैं दिल्ली को। लेकिन दिल्ली सरकार ये कह रही है कि कोई फ्लो मीटर नहीं है, पानी कितना दे रही है हरियाणा सरकार ये हमें पता ही नहीं है। वो फ्लो मीटर लगा दें, इससे हमें पता चल जाएगा कि एक दिन में कितना पानी गया है। और जहां तक पानी की चोरी की बात की जा रही है तो वो कह रही कि ऐसा नहीं हो सकता है पच्चीस परसेंट और तीस परसेंट से अधिक पानी हरियाणा से दिल्ली आते आते वो गायब हो जाए। जो भी पानी आता है मुनक नहर के जरिए, दो नहर हैं, दोनों नहर के जरिए जो भी पानी आता है वो दिल्ली के सात वाटर ट्रीटमेंट प्लांट में जाता है और वहां से पानी ट्रीट करके दिल्ली की जनता को भेजा जाता है। ये परेशानी सिर्फ यमुना के पानी को लेके ही है। दो प्लांट में, भागीरथी और सोनिया विहार प्लांट में गंगा के गंगा नहर से पानी आता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है सरकार को, वहां से कोई समस्या नहीं है।
हम्म हम्म
सिर्फ और सिर्फ ये कहा जा रहा है कि हरियाणा की तरफ से पानी नहीं दे रहा है और इसका कोई समाधान नहीं है। सुप्रीम कोर्ट में कैटेगरिकली ये कभी नहीं कहा गया दिल्ली सरकार के द्वारा कि उनके हिस्से में जो पानी आता है वो एलोकेट एलोकेट नहीं कर रही है हरियाणा सरकार। सिर्फ ये कहा गया कि हिमाचल से अतिरिक्त पानी जो उनको दिया जा रहा है वो दिल्ली तक लाने की व्यवस्था की जाए।
भास्कर, आप एक जरा ये भी जानकारी दीजिए, जिन वी वी I P इलाकों में अब पानी की समस्या आ गई, जिनमें कई हॉस्पिटल्स भी शामिल है, वहां पर अब कैसे मैनेज किया जाएगा?
तो इस तरह
क्या सिर्फ अनशन कर देने से पानी की समस्या का हल मिल जाएगा?
देखिए, दिल्ली में जो लुटियन जोन है, एन डी एम सी का इलाका है, उसमें इक्कीस हजार से ज्यादा कंज्यूमर हैं और पानी वहां भी जल बोर्ड का ही पानी जाता है। और एन डी एम सी के पास अपना सत्ताईस रिजर्वायर है और उसके जरिए पानी सप्लाई किया जाता है। सबसे बड़ा सोर्स जो है वजीराबाद प्लांट है। पिछले कुछ दिनों से वजीराबाद ट्रीटमेंट प्लांट में पानी कम प्रोड्यूस हो रहा है और यही वजह है कि तीन दिन में सिर्फ एक दिन पच्चीस फीसदी पानी मिला है एन डी एम सी इलाके को। और इसकी कमी का असर ये हुआ है कि मंडी हाउस का पूरा इलाका और ये तिलक मार्ग पूरा, फिरोज शाह रोड और इसके आसपास के लगे हुए तमाम जो एम पी के घर हैं, इन इलाकों में पानी की कमी है। और इसके साथ साथ वजीराबाद ट्रीटमेंट प्लांट से ही सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में और पार्लियामेंट में पानी जाता है।
जी
इन इलाकों में पानी की दिक्कत है। अभी रिजर्वायर में पानी है एन डी एम सी के पास में, तो वो सप्लाई किया जा रहा है।
हम्म
लेकिन अगर ये समस्या काफी ज्यादा दिनों तक चली तो परेशानी न सिर्फ एम पी वाले इलाकों में होना है, बल्कि संसद भवन तक ये परेशानी दिखाई देगी।
जी।